मेश आज किसी बात को लेकर मन में दुविधा रहेगी जिससे निरने लेने में परिशानी हो सकती है। किन्तु जिस परिस्थिती को आप टालने का प्रयास कर रहे हैं, उसका सामना जितनी जल्दी करेंगे उतना आपके लिए लाभदायक रहेगा और तनाम भी दूर होगा। नकार आत्मक सोच से बचे, किसी एक सपर प्याका उनसलर से मिले, पुरानी बातों को सोच कर अपने वर्तमान को खराब ना करें, जो बीत गया उसे आप बदल नहीं सकते किन्तु अपने आने वाले समय को अच्छा बनाने के लिए प्रयास अवाश्य कर सकते हैं, प्रोफे तो मैं आज कोई भी फैसला भावुकता में आकर ना ले, किसी एक सपर से सलहा करें, किन्तु किसी रिष्टे के कारण परिशान हैं तो उससे संबंधित हल निकाल ले मेल्थ, सेहत का थ्यान रखें, चिन्ताओं के कारण अपनी सेहत पर असर ना होने दें, मेडिटेशन, य और प्राणायाम आपके लिए बहुत लावकारी रहेगा, व्रिशाज का दिन कार्यक्षेत्र से संबंधित स्थान परिवर्तन आपके लिए लावकारी रहेगा, छोटी मोती परेशानियां आज लगी रहेंगी, इस कारण चिन्तित ना हो, इनसे आपको अनुत्सान नहीं ह निजी और व्यक्साई जीवन में आज ताल मेल गठाने में कुछ कठिनाई हो सकती है, किसी के साथ छोटी सी बात पर जग्रा हो सकता है, आज अपने गुस्से पर काभू रखें बात को शांति पूर्वक्त सुलजाने का प्रयास करें, प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में ब पर जग्रा हो सकता है, कभी भी बातों को अन्देखा करना बेतर होता है, शांति बनाएं रखने के लिए हेल्थ, स्वास्थे सामान में रहेगा, किसी पुराने समय से चले आ रहें, रोग से जल्धी निजात मिलेगा, अपने प्रयास करते रहे, मिथुन कुछ पुराने रिष्टे यदि दूर जा रहे हैं तो निराशना हो, इसमें भी आपकी ही भलाई है, यदि किसी चीज को जकर के रखने का प्रयास करेंगे तो दरदाप को ही होगा, अपने आपको परिस्थतियों के अनुसार ढालने का प्रयास करें, बदलाव जी जीवन में कई बदलाव आ रहे हैं, यह समय एक नई शुरुआत का भी समय है, प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में आज का दिन अच्छा रहेगा, काम से संबंधित किसी यात्रा के योग बन सकते हैं, करियर लाइन यान ओकरी बदलने का विचार अच्छा रहेगा आपकी प् नियमे त्रूप से कर रहे व्यायाम से जल भी अच्छा फल मिलेगा, स्थान परिवर्तन से स्वास्थे लाध होगा करका आज का दिन आपका मन काम में नहीं लगेगा, अपने जीवन की दिशा को लेकर मन में कुछ असमज़स बना रहे सकता है आप में घरपूर योग्यता होते हुए भी आप अपना कोशल पूरी तरह से इस्तेमाल नहीं कर पा रहे जिससे मन में असंतोश की भावना होती है। यदि आपके कुछ सपने हैं तो उन्हें पूरा करने के लिए आज कोई कदम अवाश्य उठाए चाहे वह कितना ही छोटा हो। इससे आपकी उर्जा को उचित दिशामिलेदी। प्रोफेशन यदि अपना व्यवसाय आरंब करना चाहते हैं तो यह उचित समय है अवसर और साधन आसानी से प्राप्त होंगे। लब, अपने लिए भी थोड़ा समय अवाश्य निकाले, अपने परिवार को अपनी जरूरतों के बारे में समझाएं गेल्थ, स्वास्थिय के लिए निरंतर प्रयास करने की आवश्यक्ता है। यदि किसी रोग से जूच रहे हैं तो माडर्न चिकत्सा के साथ साथ अल्ट कर आ सकती है जिसका आपने सोचा नहीं था। हो सकता है यह किसी परेशानी के रूप में हो किन्तु इसका अबजेक्टिवली आंकलन करेंगे तो आपको इसमें नहित्वरदान समझ आएंगे। आज आपको अथ्यात्मिक प्रक्ति करने के भी अच्छे अफसर प्राप्त हो लब प्रेमी के साथ शांती पूर्वक किसी भी बात को करें। यदि आप प्यार की तलाश में हैं तो जल भी आपके जीवन में आपके सोल मेट का आगमन होगा हिल्थ। स्वास्थे का थ्यान रखें। मोसम के कारण कोई रोग परेशान कर सकता है। घरेलू इलाज से होगा। कन्या आज आप कुछ ऐसा करना चाहेंगे जिससे आपके जीवन में कई पुराने पटहर्म्स ब्रेक हों। ऐसा जो आपके जीवन धरा को उचित दिशा में ले जाए। जीवन की दोड में कभी कभी व्यक्ति अपने जीवन के लक्षे को भूल जाता है। आज उस लक्षे को जानने का प्रयास करें और उसकी और अग्रसर हो। यदि आर्तिक रूप से स्थिती अनुकूल नहीं है तो जल्दी सामान्य हो जाएगी। अपने आप पर भरोसा रखें। प्रोफेशन अपने विचारों को व्यक्त करें। यदि नया व्यापार आरंब करने का सोच रहे हैं तो लाब होगा। धन लाब के योग बन रहे हैं। लब प्रियाजनों को भी उतना ही मत्पुदे जितना काम को देते हैं। परिवार अजनों के साथ थोड़ा समय बिताने से रिष्टों में बहुत सुधार आएगा हिल्थ। यदि जोडों के दर्द से पीड दिजात मेलेगा। तुला आज का दिन फल्दाई रहेगा। आपके आईदियाज और प्लांस चल भी लागू हो पाएंगे जिस कारण आपकी मान प्रतिष्ठा में भी व्रधि होगी। काम में आपका फोकस बहुत अच्छा बना हुआ है। लेकिन इसके चलते अपने परिवार और निजी जीवन की जिम्मेदारियों को अंदेखा ना करें। उनकी और भी थ्यान दे। किसी परिवार जन के साथ व्यापार करने का सोच रहे हैं तो अच्छा रहेगा। आज सामाजिक मेल जोल में किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात हो सकती हैं जिससे आपके अच्छे भरे संबंथ बनेंगे। प्रोफेशन आज काम में आपका फोकस बहुत सुन्दर बना हुआ है। दास और सकर्मियों से प्रशन सामिलेगी। किन्तु सफलता के लिए बहुत मेनत भी करनी पड़ेगी। लब प्रियाजनों के साथ आज थो रूप से पालन करें। इससे ना केवल सेहत में सुधार होगा बलकी मन में भी शांती रहेगी। व्रिश्ची का आज आपके मन में तनावपूर्ण स्थिती रहे सकती है। मन में बहुत से विचार चल रहे हैं किन्तु उन्हें लागू नहीं कर पा रहे हैं जिस कारण दुविधा हो सकती हैं दूसरों पर भरोसा करना सीखे। परफेक्शन पर इतना ध्यान ना दे कि उससे आपके स्वास्थे, मन की शांती और रिष्टों पर भी नकारात्मक असर हो। सकारात्मक दृष्टि को रखने का प्रयास करें। प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में इस कर्मियों के साथ किसी बात पर तनाव बढ़ सकता है। किसी और की बातों से प्रभावित ना हो नेल्थ, स्वास्थे के लिए निरंतर प्रयास करने की आवश्यक्ता है। किसी पुरानी बिमारी से निजात के लिए शरीर और मन दोनों का उपचार आवश्यक है धनुआ आज काम में मन नहीं लगेगा यदि अपने काम से उपगए है तो जिस काम में रूची हो उसके लिए नियमेत रूप से थोड़ा समय आवश्य निकाले इससे मन और मस्तिष्क तरो ताजा रहेगा और नए लोगों से भी मिलने का मौका मिलेगा सामाजिक मेल जोल बढ़ने से व्यवसाय में भी लाब होगा और निजी रिष्टों में नए आपन आएगा प्रोफेशन आप काफी समय से जिस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं वह पूरणता के नज़दी है थोड़ा ब्रेक ले और फिर उस पर नए जोश से काम करें लव यदि अविवाहित हैं तो रिष्टा ढूंढने के लिए तनावपूर्ण स्थिती न उत्पन करें कभी कभी देर होना आपके हित में होता है हेल्थ स्वास्थिय का ध्यान रखें शरीर से उतना ही काम लें जितनी उसकी क्षमता हो नहीं तो यह रोग को निमंतरन देने जैसा होगा मकर आज के दिन आप में उर्जा की थोड़ी कमी मसूस हो सकती है लंबे समय से चली आ रही परिस्थितियों में परिवर्तन आएगा जिस कारण मन में नुदासी सी मसूस हो सकती है परिवर्तन ही जीवन का नियम है अच्छा या बुरा कुछ भी स्थारी नहीं है लोगों और वस्तुयों से अपने आपको वियुक्त करें आज का तिन अपने इश्व देव को याद करें और उनकी अर्चना अवाश्य करें प्रोफेशन यदि करियर लाइन बदलना चाहते हैं तो यह उचित समय है काम से संबंधित कुछ नया सीखने का प्रयास करें लब आज किसी नए रिष्टे की शुरुआत हो सकती है विवहा संबंधी जल्धी कोई अच्छी खबर मिलेगी हेल्थ स्वास्थे अच्छा रहे किसी पुराने समय से चले आ रहे रोग से जल्धी निजात मिलेगा अच्छी दिन चर्या का पालन अवाश्य करें कुम्ध परिस्थिती चाहे जितनी भी प्रतिकूल हो आपकी मेहनत और विश्वास से आप उसमें भी नहित वर्दान ढून भी सकते हैं वर्तमान में जीने का प्रयास करें ऐसा ना हो कि आप आज के सुन्दर पलों को गवादें और जीना ही भूल जाएं अपने जीवन में आज अपने वर्दान को देखने का प्रयास करें आपके चारों और नही ताशीरवाद और वर्दान पचाने आपको भूत से सुन्दर अवसर मिल रहे हैं जीवन में उन्नती के लिए उन्हें जाने ना दे अपनी योग्यता पर भरोसा रखें और अपने लिए काम करें अपने अस्तित्व की पचान बनाएं प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में आप अपनी शमता से अधित समय और मियनत दे रहे हैं अपनी मियनत के अनुसार अपने वेतन को बढ़ाने के लिए बात अवाश्य करें लग, रिष्टों में नयापन लाने के लिए अपने प्रियजनों के साथ कुछ समय अवाश्य बिताएं गेल्थ स्वास्थ्य आज सामान्य रहेगा किसी सेहत संबंधी लक्षन को अंदेखा ना करें उसकी जल से जल जाच करवा कर निश्चिन्थ हो जाए मेन आज बनाए हुए प्लांस पूरे नहीं हो पाने के कारण परेशानी हो सकती है आज भव्यश्य के लिए कोई योजना ना बनाए अपनी अथ्यात्मिक प्रक्ति के लिए आज कुछ अवाश्य करें कोई कोर्स करें या कुछ पढ़ाई करें या मेडिटेशन यह सब आपके लिए बहुत लाबकारी रहेगा और आपके जीवन का मार्गदर्शन भी करने में सिध्ध होगा चाहे वह कार्यक्षेत्र हो यानि जीवन प्रोफेशन अपना फोकस बनाए रखें और अपनी मिहनत में कोई कमी ना आने दें आपको सफलता मिलेगा हिल्थ स्वास्थे का थ्यान रखें यदि किसी रोग से पीड़ित हैं तो रोग से निजात के लिए थोड़ी ज्यादा मेनत करनी पड़ेगी